हम्म, बहुत अच्छे VIPIN, बहुत अच्छे। अपने आप के ऊपर पूरी तरह से नजर डालने के बाद में जो VIPIN था वो अब यहाँ पर pratyusha की तरफ पलटता है और उससे कहता है, pratyusha, अब मुझे यहाँ पर स्वर्ग से निपटने के लिए कोई एक अच्छा रास्ता ढूंढना होगा। उसी रास्ते को ढूंढने के लिए मैं यहाँ पर कहीं जा रहा हूँ। क्या तुम मेरे साथ में चलना चाहोगी? अगर हाँ तो चलो, वरना तुम्हारी मर्जी, तुम कुछ भी कर सकते हो। बात कुछ ऐसी थी कि VIPIN यहाँ पर अभी उससे दूर भी नहीं रहना चाह रहा था और रहना भी चाह रहा था। दोनों ही कारण थे। एक कारण तो ये कि VIPIN को बहुत ज्यादा समय हो गया था उससे दूर रहे हुए, लेकिन अगर यहाँ पर वो उससे ज्यादा पास रहता है और आगे जाकर यहाँ पर वो उससे और ज्यादा लड़ाई करने के लिए रेडी हो जाता है तो उसके साथ में ही उसको और ज्यादा दुख हो सकता था। तो उसके साथ में pratyusha कहती है, आ, VIPIN बात कुछ ऐसी कि मुझे यहाँ पर अभी अपने आकाश के अंदर वापस जाना होगा, मुझे बहुत ज्यादा कुछ जरूरी काम है, उस चीज को करने के बाद में मैं आपके पास में वापस चली आऊंगी। तो वहीं दूसरी तरफ VIPIN ने भी कहा, हाँ चलो ठीक है, फिर मैं चलता हूँ। इतना कहने के साथ में चलो लिटिल चिक चलते हैं। हम्म, ठीक है मालिक। इतना कहने के साथ में यहाँ पर लिटिल चिक आगे बढ़ता है और उसको उठाता है और वहां से गायब हो जाता है। उसके बाद pratyusha जाती नहीं है, वो यहाँ पर सभी के जाने का वेट करती है और एक बार आसमान की तरफ देखने के बाद में वह कहती है, मुझे ये सब याद है, क्या करना है। और शक वो भी वहां से गायब हो जाती है। आगे आने वाले समय में यहाँ पर अब एक सम्मानित गॉड किंग आने वाला था, सम्मानित सम्राट जो यहाँ पर बहुत ज्यादा पावरफुल होने वाला था। अब उन्हें ये नहीं पता था कि यहाँ पर ये जो सम्राट था वो कितना ज्यादा पावरफुल हो सकता था। वास्तव में अभी जितने भी सम्राट थे उन लोगों के मन के अंदर यही सवाल जवाब चल रहे थे कि आखिरकार वो कब आने वाले हैं। तो वहीं दूसरी तरफ एक जगह पर एक रोशनी होती है और VIPIN उस जगह पर पहुंच जाता है। VIPIN कहीं और नहीं, VIPIN मास्टर शेख के उसी घर के अंदर जहां पर वो रहते थे वो वहां पर पहुंच चुका था। तो वहीं दूसरी तरफ VIPIN आप वापस आ गए। यहाँ पर आरिफ और उसके साथ में सारे सारे आगे बढ़ते हैं और उसके पास में चले जाते हैं। तो VIPIN बिल्कुल उदासी के साथ में कहता है, आ, मुझे मुझे माफ करना, लेकिन मास्टर शेख। तो उसके साथ में वो कहता है, हाँ हमें पता चल गया। यहाँ पर आरिफ भी थोड़ा सा उदास लग रहा था और वो कहता है कि बात कुछ ऐसी है कि जब यहाँ पर हमारे टीचर की मूर्ति टूटी तो उसके साथ में हम लोगों को पता चल गया था कि वहां पर क्या हुआ है। तो VIPIN यहाँ पर दुखी हो रहा था। तो उसी बीच यहाँ पर आरिफ कहता है, अरे अरे आपको ऐसी चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है, टीचर यहाँ पर जरूर वापस लौट कर आएंगे। तो वहीं दूसरे क्या लौट कर आएंगे, लेकिन ऐसा कैसे? जैसे यहाँ पर VIPIN उनकी वो बात सुनता है तो वो अपने माथे के ऊपर सिकन ले आता है। वो कहता है, मैं, मैंने तो उनकी आत्मा को देखा था, वो आत्मा तो पूरी तरह से नष्ट हो गई थी, तो वो कैसे वापस आ सकते हैं? आखिरकार यहाँ पर अगर उनकी आत्मा बच जाती तो फिर वो उनके लिए एक नया शरीर ढूंढ सकते थे, लेकिन अब आत्मा ही नहीं रही तो वो यहाँ पर कैसे कुछ कर सकते हैं? तो वहीं दूसरी तरफ आरिफ एक मुस्कान के साथ में कहता है, क्या आपको ड्रिफ्टिंग स्पेक्टेटर पूल के बारे में पता है?
तो वहीं दूसरी तरफ़ हाँ मुझे मुझे पता है। Vipin को अचानक से याद आता है कि वास्तव में ड्रिफ्टिंग स्पेक्टेटर पूल, ये वो पूल था जिसके अंदर उनको एक अच्छा रास्ता मिल सकता था। लेकिन क्या वास्तव में वो हो सकेगा? यहाँ पर Vipin के दिमाग के अंदर यही सवाल जवाब थे। तो वहीं दूसरी तरफ़ यहाँ पर आरिफ कहता है आ ये ये हो जाएगा। आपको पता है कि इसके बारे में जहाँ पर जो हमारे टीचर है, उन्होंने पहले से इसका एक रास्ता निकाल कर रखा हुआ है। क्या एक रास्ता? क्या वास्तव में एक रास्ता है? तो उसके बाद में वो कहते हैं हाँ है ना। आखिरकार यहाँ पर कोई रास्ता कैसे नहीं हो सकता। आपको तो डेथलेस सम्राट के बारे में पता होगा ही। तो Vipin भी यहाँ पर एक बार चिक्की को देखता है और अपना सर हिला देता है। हाँ हाँ याद है मुझे। तो उसके साथ में वो कहता है कि यही तो है एक रास्ता। यहाँ पर आपने देखा ना कि यहाँ पर कैसे डेथलेस सम्राट केवल उस स्पेक्टेटर और उस ड्रिफ्टिंग पूल के अंदर से वापस लौट कर आ गए थे। तो उसी तरह से यहाँ पर जो टीचर है, उनकी आत्मा भी वहीं पर ही है। तो उनका ही पुनर्जन्म वापस से हो सकता है। इतना कहते कहते यहाँ पर जो आरिफ था वह रुक जाता है और वहीं दूसरी तरफ़ वो कहता है सम्राट क्या आप इस कमरे को यहाँ पर बाकी सारी जगह से अलग कर सकते हैं? तो वहीं दूसरी तरफ़ यहाँ पर चिक्की भी अपना सिर हिलाता है और ऐसा कर कर सारी जगह को सील कर देता है। तो वहीं Vipin ये देखता है कि आरिफ कुछ अलग चीज़ बताना चाह रहा था। तो उसके साथ में यहाँ पर Vipin अपना सर हिलाता है और स्वर्ग की लाइब्रेरी जो यहाँ पर स्वर्ग से जुड़ी हुई थी, क्योंकि ये देखते हुए कि यहाँ पर फ्यूचर बताने वाले गिल्ड को किसे उसने तोड़ा था। तो उसके बाद में वो बता सकता था कि हाँ वास्तव में यहाँ पर ऐसा कुछ हो सकता था। तो इसी वजह से जल्द ही यहाँ पर Vipin अपनी एनर्जी चलाता है और अपनी आत्मा एनर्जी के साथ में ही उस स्वर्ग की लाइब्रेरी को वहीं पर ही सील कर देता है। तो उसके साथ में यहाँ पर सारा काम हो जाने के बाद में वह कहता है हम्म, चलो ठीक है मैंने कर दिया। तो वही आरिफ कहता है चलिए ठीक है अगर ये हो गया है तो उसके साथ में यहाँ पर मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ क्या आपने यहाँ पर जो टीचर है उनके उस शुद्धिकरण फॉर्मूला के बारे में सुना है? तो वही दूसरी तरफ़ क्या शुद्धिकरण फॉर्मूला ये क्या होता है? Vipin यहाँ पर हैरान था उसने कभी भी इसके बारे में नहीं सुना। तो वही आरिफ कहता है क्या आपने उसके बारे में नहीं सुना? तो वही दूसरी तरफ़ हाँ मुझे नहीं पता। तो वही वो कहते हैं आ, अच्छा ठीक है ऐसी बात है तो। मुझे जितना भरोसा है उसके हिसाब से आप यहाँ पर अज्योर के अंदर जो मास्टर शेख हैं जो टीचर है उनके क्लोन से मिले होंगे। क्या आपको उन दोनों के अंदर कोई अंतर नज़र आता है? तो Vipin अपना सर हिलाता है नहीं नहीं उनके अंदर कोई अंतर नहीं था बस उनका जो विचारधारा जो उनके गुण थे वो बिल्कुल अलग थे बस इतना ही अंतर था। Vipin को भी यहाँ पर उस जगह पर पागल बना दिया गया था जब यहाँ पर मास्टर शेख उसको मारे रहे थे लेकिन उनकी उन चीज़ों को देखने के बाद में कि मास्टर शेख किसी भी को भी यहाँ पर मार नहीं सकते थे तो Vipin को पता चल गया था कि ये बंदा नकली था। तो उसके साथ में यहाँ पर आर्यफ कहता है।
एक इंसान एक इंसान के अंदर बहुत सी अलग अलग चीजें हुआ करती है। जलशी, ईशा, वासना, लालसा और सभी प्रकार की अलग अलग भावनाएँ एक इंसान के अंदर होती है जब से वह जन्म लेता है। वास्तव में इस चीज को लेते हुए यहाँ पर टीचर ने कहा था। तो वही दूसरी तरफ यहाँ पर VIPIN ने भी अपना शरीर लाया और उसको समझ में आया कि यहाँ पर ये क्या है, क्योंकि हर एक इंसान के अंदर भी ये सब कुछ हुआ करता है। जैसे कि यहाँ पर उसके क्लोन को ही ले लो, उसका क्लोन यहाँ पर कैसा था? अरे बड़ा घमंडी था, हमेशा यहाँ पर हाई प्रोफाइल रहा करता था, लेकिन वो तो होता था ही उसका एक ही रूप ना, तो उसके साथ में यहाँ पर वह कहते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ कि ये जो शुद्धिकरण फॉर्मूला है, ये एक ऐसा फॉर्मूला है जिसके साथ में ही जो टीचर है उन्होंने अपने अलग अलग जगह पर अलग अलग चीजों को निकाल कर बाहर रखा था। जैसे कि यहाँ पर कोडेक्स है, तो कोडेक्स भी उनका एक ही हिस्सा है जिसके अंदर उनकी बहुत सी चीजें जो उनकी गलतियां थी उनको बताया गया था। तो वहीं दूसरी तरफ जो क्लोन था उसके अंदर भी यहाँ पर उनका जो जलेसी थी, जो यहाँ पर उनका घमंड था, उसको रखा गया था, लेकिन उस वक्त वो कैसे ही बाहर निकलकर आ गया था। इसके अलावा आपको पता है कि हम लोगों ने भी यहाँ पर अपने अपने आप को शुद्धिकरण के साथ में ही शुद्ध किया हुआ है। आपने शायद मास्टर कॉन्टिनेंट के ऊपर कुछ देखा होगा, क्या कुछ वो कुछ क्या है? तो वहीं दूसरी तरफ आरिफ कहता है, हाँ, आपने देखा होगा जब हम लोगों ने यहाँ पर अपने शरीर के अंदर से अपनी शुद्धिकरण निकाल कर उस चीज को बाहर निकाल दिया जो हमें बिल्कुल भी काम की नहीं थी, और उसी का क्लोन बनाते हुए हम लोगों ने मास्टर कॉन्टिनेंट को यहाँ पर स्वर्ग से अलग करने के लिए कुछ कोशिश की और स्वर्ग से छुपाने के लिए यहाँ पर हमने उनको वहां पर रख दिया था। तो वही क्या आप कुंगसू डोमेन की बात कर रहे हैं? हाँ हाँ, वही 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 उसी की बात हम लोग कर रहे हैं। तो उसके साथ में VIPIN को समझ में आता है कि उस जगह पर यहाँ पर उसने क्या देखा था। उसने यहाँ पर उनके क्लोन्स को देखा था। वास्तव में उस जगह पर वो तो खुद भी पागल बन गया था। स्वर्ग को तो यहाँ पर बहुत बड़ी बात थी। आखिरकार यहाँ पर ये क्या चल रहा था? VIPIN को अब समझ में आता है कि यहाँ पर क्या हुआ और क्या नहीं हुआ था। तो उसके साथ में यहाँ पर अब जो आर्यव था वो थोड़ी देर चुप होता है और कहता है, आपको पता है कि ये जो शुद्धिकरण की चीज है इसको यहाँ पर एक बार एक टेक्निक साथ में किया जा सकता है, लेकिन अब यहाँ पर बार बार उसका यूज नहीं कर सकते हैं। तो टीचर ने उसी चीज का फायदा उठाते हुए यहाँ पर जो फेरी जोया है उनका यूज किया और फेरी जोया की ताकत का यूज करते हुए उन्होंने अपने आप की शुद्धिकरण कर डाली। इसका मतलब यह है कि यहाँ पर उन्होंने इसके बारे में पहले से कुछ सोचकर रखा हुआ था। तो वहीं दूसरी तरफ क्या क्या ऐसा था? क्या इसका मतलब मास्टर शेख यहाँ पर कुछ फायदा उठाना चाह रहे थे? इसका मतलब ये था कि ये उनकी एक सोची समझी चाल थी। यहाँ पर वास्तव में VIPIN पूरी तरह से हैरान हतप्रभ रह गया ये देखते हुए कि यहाँ पर मास्टर शेख ने जान कर उस चीज को किया था। शायद उनके पास में पहले से एक बहुत ज्यादा खतरनाक प्लान पड़ा हुआ होगा।
इन सभी बातों को सोचने के बाद में VIPIN जल्दी से अपने आप को देखने लगता है। वो पाता है कि उसके अंदर भी यहाँ पर वो सारी ऊर्जा थी, वो सारी धुंधल ऊर्जा। उसका यहाँ पर वह लाइब्रेरी के साथ में कुछ पता नहीं लगा पा रहा था। वह सारे गुण जो उसके अंदर नहीं होने चाहिए थे। वास्तव में उस सभी चीज़ों को देखने के बाद में VIPIN बड़ा हैरान बैठा हुआ था। तो वही आर्य बताता है, बात कुछ ऐसी है, जो टीचर हैं, उन्होंने यहाँ पर आज तक किसी को भी इसके बारे में नहीं बताया, केवल हमें छोड़कर। और यहाँ पर उन्होंने आपको भी इसके बारे में नहीं बताया, वो भी जान कर कर, क्योंकि अब स्वर्ग को एक ही बार उस टेक्निक से यहाँ पर पागल बनाया गया था, लेकिन अब बार बार उसका यूज़ नहीं कर सकते थे। तो VIPIN ने भी अपना शरीर लाया, क्योंकि अगर वास्तव में स्वर्ग को इस बार पता चल जाता है कि क्या है और क्या नहीं, क्या वास्तव में ये लोग हमें पागल समझ रखे हैं जो हमारे साथ में बार बार खेलते जा रहे हैं। अगर यहाँ पर ये खेल फिर से उसने खेला तो उसके साथ में उसको केला बनाकर यहाँ पर भून दिया जाएगा। यहाँ पर इस वक्त शायद स्वर्ग उसको माफ़ नहीं करे और यहाँ पर सारी सारी चीज़ें उसको ही कर सकता था। हाँ यानी कि उसको वहीं पर ही पागल बनाकर उसको नंगा बार फिरा सकता था। उसके साथ में आरिफ कहता है, अब यहाँ पर टीचर ने ऐसा भी बताया था और आपके बारे में बातें भी की थी कि आपको खुद से यहाँ पर इसका कुछ रास्ता खोजना होगा। यहाँ पर आपको खुद इससे बाहर निकलना होगा, स्वर्ग को अपन से अलग करना होगा। इसके अलावा यहाँ पर शायद टीचर ने आपके लिए कुछ ऐसा रास्ता बनाया है, इसके अंदर शायद यहाँ पर जो फेरी जोया है उन्होंने भी एक रास्ता ढूंढ कर रखा हुआ। क्या एक रास्ता वो मेरे लिए? VIPIN हैरान था, ये ये कौन सा रास्ता हो सकता है? तो उसके साथ में यहाँ पर उसने बताया आ, मुझे जितना लगता है कि टीचर ने यहाँ पर आपके लिए जो सबसे बड़ा रास्ता बनाया है वह कोई और नहीं, वो यहाँ पर डेथलेस सम्राट है। यहाँ पर आर्यफ अब चिक्की की तरफ़ देखते हुए उससे कहता है, क्या डेथलेस सम्राट, ये कैसे? तो उसके आगे बताता है कि डेथलेस सम्राट एक ऐसा सम्राट है जिसके पास में पुनर्जन्म क्षमता है, वह यहाँ पर कभी भी वापस आ सकता है। आपने देखा होगा कि कैसे वो इतने समय बाद में एक वो पुनर्जन्म लेकर वापस से आ गए हैं। तो वहीं दूसरी तरफ़ हाँ हाँ ये वास्तव में ऐसा ही था। अब उसको पता चला कि यहाँ पर क्यों आखिरकार चिक्की यहाँ पर नीचे था मास्टर कॉन्टिनेंट के ऊपर। अगर यहाँ पर वह भी नीचे गया था तो उसके साथ में उसको अलग रहना चाहिए था ना, जैसे राक्षस रह रहे थे उसको भी यहाँ पर कब का आज़ाद हो जाना चाहिए था। लेकिन ये देखना कि यहाँ पर चिकी उसी के पास में आया था, वास्तव में ये उसके लिए एक अच्छा मौका था शायद इस चीज को लेने का। लेकिन लेकिन इसके अंदर तो बड़ी प्रॉब्लम है ना। यहाँ पर अगर शरीर वापस आ जाता है तो चेतना का ज़रूरी नहीं है, जैसे लिटिल सिक के अंदर हुआ है, सम्राट की जो चेतना है वो उसके अंदर से बिल्कुल अलग हो चुकी है। क्या ऐसा हो सकता है? तो वहीं दूसरी तरफ़ अगर एग्ज़ाम्पल के लिए बताया जाए तो उसका क्लोन है जो डींगे हाँकने में बिल्कुल एक नंबर था और उसकी पिटाई करने में तो पीछे कभी रहा ही नहीं करता था। तो उसके साथ में यहाँ पर VIPIN सोचता है, अच्छा मास्टर शेख ने तो ये बनाया था, लेकिन फिर pratyusha का क्या? pratyusha ने मेरे लिए क्या तैयार कर रखा हुआ है ताकि यहाँ पर मैं अपने अंदर से स्वर्ग को अलग कर सकूँ। Vipin अब जल्दी से अपने पास में उन चीज़ों को यहाँ पर याद करने लगता है जो उसके पास में थी, एक मास्क और एक पेंडेंट। मास्क के अंदर ऐसी क्षमताएँ थी कि यहाँ पर वो किसी के सामने भी मुँह उठाकर चला जाए, कोई भी उसको देख नहीं सकता था। तो वहीं दूसरी तरफ़ यहाँ पर उसका वो अंदाज़ा गलत था, शायद मास्क ऐसा कुछ नहीं कर सकता, लेकिन ये पेंडेंट, शायद पेंडेंट के अंदर कुछ ऐसा हो सकता है, क्योंकि पेंडेंट ने Vipin को बहुत बार बचाया है यहाँ पर। एक बार तो यहाँ पर अजोर और एक बार नीचे। जब यहाँ पर उसको मुसीबत में थी जान, तो उसके बाद आ गई थी यहाँ पर उसकी बान बान। बात कुछ ऐसी थी कि यहाँ पर जब भी Vipin की साधना टूटना होती थी तो उस जगह पर पेंडेंट बीच में आकर उसको शांत कर दिया करता था। और अभी कुछ समय पहले की बात भी तो यही थी कि जब Vipin अपने इमोशंस को खो रहा था, जब अपनी साधना को बाहर निकाल रहा था, तो उस जगह पर यहाँ पर वही उसके पास में आ गया था। लेकिन अगर यहाँ पर ये सब कुछ है और pratyusha ने मुझे ये पेंडेंट दिया है, तो फिर उसको यहाँ पर कौन सी बात की चिंता है? Vipin को ये बात समझ में नहीं आ रही थी। लेकिन ये बात अब यहाँ पर उसको अगले एपिसोड में पता चलेगा कि आखिरकार ऐसा क्या माजरा था, क्योंकि एपिसोड ये पर ही खत्म होते हुए। चलो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के अंदर, और इसके अलावा ना बेटा ना धीरे धीरे करेंगे दस दिन के अंदर न्यू ईयर के लास्ट डे में यहाँ पर हम लोग इसको करेंगे। इस साल के लास्ट डे में हम लोग करने वाले हैं इस एपिसोड को खत्म। उससे पहले नहीं करेंगे भाई, उस दिन ही हम लोग इसको खत्म करने वाले हैं, चाहे इसे बीच के अंदर मुझे गैप लेना पड़ जाए इसको लंबा खींचने के लिए। चलो टाटा बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के अंदर। के लिए अपना ध्यान रखना, सायोनारा।